Hello guys, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आपके स्मार्ट TV के अंदर Google Play Store work नहीं कर रहा है, ये प्रॉब्लम आपको कैसे ठीक करना है, कैसे fix करना है, हम लोग स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि यहाँ पर जब मैं उस पर क्लिक कर, रिमोट पर क्लिक करता हूँ लॉन्च करने के लिए ये एप्लीकेशन, तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन लॉन्च नहीं हो रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल, आपके TV के अंदर एप्लीकेशन ये लॉन्च होते ही क्लोज हो जाता है या फिर कोई एरर आपको यहाँ पर दिखाता है, तो वो एरर आपको कैसे ठीक करना है, कैसे fix करना है, हम लोग स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ SUBSCRIBE my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। तो ये प्रॉब्लम आपको कैसे ठीक करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो आपका TV है उसकी सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर एक सेटिंग्स का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे रिमोट से तो यहाँ पर यह ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको एक ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर इस लिस्ट के अंदर आपको फाइंड करना है Google Play Store. अगर फ्रेंड्स आपको इन लिस्ट के अंदर नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको Google Play Store का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको क्लियर कैसे का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और ये कुकीज़ आपको डिलीट कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक फॉर स्टॉप का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और इसको ओके कर देना है आपको, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आना है और फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लियर डेटा का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। ओके करने से पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक जानकारी बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अगर आप यहाँ पर ओके करते हो, अगर आपने Google Play Store पर किसी भी आईडी से, जीमेल आईडी से लॉगिन करके रखा है, वो जस्ट साइन आउट हो जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, जैसे ही आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाए आपको वापस से साइन इन कर लेना है, बस इतना करना है और आपका कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगा। जस्ट आपको यहाँ पर ओके कर देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर ओके कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही मैंने ओके कर दिया, यहाँ पर वो साइन आउट हो चुका है मेरा यहाँ से एप्लीकेशन। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको अनइंस्टॉल अपडेट्स, क्योंकि क्या होता है कि अगर आपने आपके Google Play Store को अपडेट किया है, हो सकता है उस अपडेट में कुछ ऐसा एरर हो जिसकी वजह से ये Play Store आपका वर्क नहीं कर रहा है, तो हम लोग जस्ट उसको अनइंस्टॉल करेंगे अपडेट्स को।
यहाँ पर ओके कर दीजिए और यहाँ पर ओके कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमारा जो अप, जो अपडेट था यहाँ से हम लोगों ने अनइंस्टॉल कर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आएंगे हम लोग, बिल्कुल बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, जो आपका Google Play Store है एक बार आपको लॉन्च करके देखना है। यहाँ पर क्लिक कर दीजिए रिमोट से। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो हमारा हम लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था Google Play Store को ओपन करने के लिए, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आपका यहाँ पर ठीक हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। सो आई होप आप समझ गए होंगे कि अगर आपके टीवी के अंदर Google Play Store लॉन्च नहीं हो रहा है या फिर कोई और प्रॉब्लम आपको आ रहा है, वो आपको कैसे ठीक करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना, BELL ICON दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.